बच्चों, हम कक्षा छह की गणित पाठ्य पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं और बच्चों हमारा चैप्टर चल रहा है अध्याय बारह। क्या नाम है बच्चों इसका? अनुपात और समानुपात, ratio and proportion. ठीक है बच्चों, हमने इसका एक भाग पूरा कर लिया था जिसमें हमने अनुपात के बारे में सीखा था। बच्चों आज हम शुरू कर रहे हैं इसका भाग दो, प्रश्नावली 12.1 के उदाहरण। बच्चों प्रश्नावली से पहले उसके उदाहरण करने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उदाहरण हमें समझ में आ गए तो प्रश्नावली के सभी क्वेश्चन भी हमें आसानी से हल हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो देखो सबसे पहले उदाहरण एक। एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 50 मीटर और 15 मीटर है, तो मैदान की लंबाई का चौड़ाई से अनुपात ज्ञात कीजिए। एक आयताकार मैदान है जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमें दी हुई है और लंबाई और चौड़ाई का अनुपात ज्ञात करना है। तो बच्चों सबसे पहले देखो आयताकार मैदान की लंबाई, आयताकार मैदान की लंबाई कितनी है? लंबाई तो दे रखी है 50 मीटर और बच्चों चौड़ाई कितनी दे रखी है? चौड़ाई दी हुई है 15 मीटर, दोनों में दी हुई है। अब इन दोनों का अनुपात निकालना है, तो हम लिखेंगे अनुपात किसका किसका निकालना है बच्चों? लंबाई और चौड़ाई का। तो हम इनको लंबाई बटे चौड़ाई यानी बटे के रूप में लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे लंबाई और बटे में चौड़ाई, क्योंकि अनुपात हम बटा के रूप में या भाग रूप में लिखकर बता सकते हैं। तो 50 बटा पंद्रह। अब बच्चों देखो दोनों की इकाई समान है तो अब अनुपात आसानी से निकाल सकते हैं। अब हमने लिख दिया 50 बटा पंद्रह। अब 50 और 15 दोनों का सार्वगुणनखंड बताइए जिससे दोनों संख्याएं काट सके हम। तो ऐसी संख्या जिसका भाग 50 में भी जाता हो और 15 में भी जाता हो। तो बच्चों देखो 5 का भाग जाता है तो हम देखो 50 में भाग 5 और 15 में भी भाग 5। 50 में 5 का भाग देंगे तो 10 बार और 15 में देंगे तो 3 बार। तो कितना आ गया बच्चों? 10 बटा तीन। अब इनका कोई सार्वगुणनखंड नहीं है तो यही हमारा सरल अनुपात हो गया। तो हमारा आंसर कितना आ गया? दस अनुपात तीन। ये हमारा आंसर हो गया। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना आ गया? दस अनुपात तीन। ठीक है बच्चों, समझ में आया सभी को उदाहरण नंबर एक? कॉपी में उतार लो इसे अपनी में। ठीक है बच्चों, अब देखो आगे क्वेश्चन नंबर या उदाहरण नंबर दो। नब्बे सेंटीमीटर और 1.5 मीटर का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब दो संख्याएं दी हुई है, कौन कौन सी? नब्बे सेंटीमीटर और दूसरी क्या दी हुई है? दूसरी है 1.5 मीटर। बच्चों क्या हम इन दोनों का सीधे अनुपात निकाल सकते हैं? इनकी इकाई देखो बच्चों, एक की इकाई है सेंटीमीटर और एक की दी हुई है मीटर में, दोनों की इकाई अलग अलग है। पहले तो दोनों की इकाई समान करेंगे फिर अनुपात निकालेंगे। तो बच्चों देखो मीटर को हम सेंटीमीटर में बदलते हैं, तो एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हमें पता होना चाहिए कि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। कितने होते हैं बच्चों? 100 सेंटीमीटर।
तो 1.5 मीटर में कितने हो जाएंगे? 1.5 को हम 100 से गुणा कर देंगे तो 1.5 मीटर को हम लिख सकते हैं 1.5 गुणा 100 सेंटीमीटर। तो बच्चों कितना आ जाएगा? 150 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? तो हमारी एक राशि तो हो गई 90 सेंटीमीटर और दूसरी राशि हो गई 150 सेंटीमीटर। अब इन दोनों का हम अनुपात निकाल सकते हैं। तो बच्चों देखो अब अनुपात क्या हो जाएगा? अनुपात आ जाएगा 90 बटा 150। अब देखो बच्चों दोनों संख्याओं में एक जीरो आ रही है तो हम जीरो से जीरो को कैंसिल आउट कर सकते हैं या काट सकते हैं। तो हमारा कितना आ गया? नौ बटे पंद्रह। अब भिन्न रूप में क्या आ गया? नौ बटे पंद्रह। अब नौ और पंद्रह का कोई सार्वगुणनखंड है क्या बच्चों? ऐसी संख्या जिसका भाग नौ में भी जाता हो और पंद्रह में भी जाता हो, तो तीन ऐसी संख्या है, तो तीन का भाग नौ में भी जाता है और पंद्रह में भी, तो दोनों में भाग लगा देंगे, नौ भाग तीन और पंद्रह भाग तीन, तो कितना आएगा बच्चों? तो हमारे अनुपात आ गया तीन का भाग नौ में, ठीक है बच्चों, तीन का भाग नौ में देंगे तो तीन बार और पंद्रह में देंगे तो पांच बार, तो अनुपात आ गया तीन अनुपात पाँच। ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आया सभी को? आंसर क्या आ गया? तीन अनुपात पाँच। ठीक है बच्चों, उदाहरण नंबर दो क्लियर है सभी का? उतार लो इसको भी अपनी कॉपी में। अब देखो आगे उदाहरण नंबर तीन। एक दफ्तर में 45 लोग काम करते हैं। एक दफ्तर है जहां कुल लोग कितने हैं? 45। तो सबसे पहले अपन लिख लेते हैं जो जो आंकड़े हमें दिए हुए हैं। तो यहाँ लिखेंगे कुल लोग, कुल लोग हैं 45। फिर आगे क्या दिया हुआ है? जहां महिलाओं की संख्या है 25। कुल लोगों में से महिलाएं कितनी है? महिलाएं हैं 25 तथा शेष पुरुष हैं, और शेष बाकी बचे हुए लोग कौन है? पुरुष हैं। तो पुरुष की संख्या कितनी हो जाएगी? तो बच्चों देखो कुल लोग 45 है, 45 में से 25 महिलाएं हैं, तो बाकी कितने बच गए? 45 में से 25 घटा देंगे तो 45 माइनस 25, तो बच्चों कितना आया? 20। तो पुरुषों की संख्या कितनी हो गई? 20। तो कुल लोग 45 हैं, 25 महिलाएं हैं और 20 पुरुष हैं। अब देखो ए क्या दिया हुआ है, महिलाओं की संख्या का पुरुषों की संख्या से अनुपात पूछा है। महिला की संख्या का पुरुषों की संख्या से, तो सबसे पहले हम हल करेंगे ए। ए में अनुपात किसका पूछा है? अनुपात पूछा है महिलाएं और पुरुषों का, महिलाएं अपॉन पुरुष। तो हमने दोनों को बटे के रूप में लिख दिया। महिलाएं कितनी है? महिलाएं हैं 25, तो 25 ऊपर आएगा, और पुरुष कितने हैं? पुरुष हैं 20, तो 25 बटा 20। अब बच्चों 25 और 20 में किसका भाग जाता है? 5 का भाग दोनों में जाता है। 5 का भाग 25 में 5 बार और 20 में 4 बार, तो हमारा आंसर आ जाएगा पाँच अनुपात चार।
तो बच्चों 25 और 20 को किससे काटा हमने? पाँच से काटा, क्योंकि दोनों का सार्वगुणनखंड पाँच था। तो कितना आ गया? पाँच बटा चार या पाँच अनुपात चार। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी? ए समझ में आ गया। अब देखो इसका बी, बी क्या दिया हुआ है कि पुरुषों की संख्या का महिलाओं की संख्या से अनुपात ज्ञात करो। अब बच्चों पहले पूछा था महिला की संख्या का पुरुषों से, अब उसका उल्टा पूछ रहा है, यानी पुरुष की संख्या का महिला से। तो अब अनुपात क्या लिखेंगे अपन? अनुपात हो जाएगा, ऊपर तो आएगा पुरुष और नीचे क्या आएगी? महिलाएं। पुरुष की संख्याएं और महिलाएं। ठीक है बच्चों, पुरुष की संख्या बटा महिलाओं की संख्या। तो पुरुषों की संख्या कितनी है? 20, और महिलाओं की संख्या कितनी है? 25। अब 20 और 25 में दोनों में 5 का भाग जाता है, दोनों को 5 से काट देंगे तो कितना आएगा? चार बटा पाँच। तो आंसर आ गया चार अनुपात पाँच। ये हमारा बी का आंसर आ गया। तो ए का आंसर आया था पाँच अनुपात चार और बी का आ गया चार अनुपात पाँच। तो बच्चों दोनों अनुपात अलग अलग हैं, तो ध्यान रखना है, महिला का अनुपात पुरुषों से पाँच अनुपात चार आएगा और पुरुष का अनुपात महिला से चार अनुपात पाँच आएगा। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी उदाहरण नंबर तीन। अब देखो आगे उदाहरण नंबर चार, छह अनुपात चार के दो तुल्य अनुपात लिखिए। एक अनुपात दिया हुआ है छह अनुपात चार, इसके हमें तुल्य अनुपात लिखने हैं दो। तो बच्चों देखो सबसे पहले तो छह अनुपात चार को हम किस प्रकार लिख सकते हैं? छह बटा चार के रूप में। ठीक है, अब छह बटा चार के दो तुल्य अनुपात निकालने हैं, तो तुल्य अनुपात कैसे निकालते हैं? जिस प्रकार तुल्य भिन्न निकालते हैं ना बच्चों, मैंने आपको सिखाया था तुल्य भिन्न किस प्रकार निकालते हैं, दो बटा दो से गुणा करके, तीन बटा तीन से करके, चार बटा चार से करके। तो छह बटा चार का गुणा कर देंगे दो बटा दो से, तो कितना आएगा बच्चों? देखो छह दूनी बारह और चार दूनी आठ, तो हमारा एक आंसर तो हो गया बारह बटा आठ। और बच्चों गुणा के अलावा भाग देकर भी तुल्य अनुपात निकाल सकते हैं। जैसे छह बटा चार है, इसमें भाग दे देंगे दो का और नीचे भी दो का, तो कितना आ गया तीन बटा दो। तो हमारी दूसरी तुल्य भिन्न आ गई तीन बटा दो। तो बच्चों एक तो गुणा करके तुल्य भिन्न निकाल ली और एक भाग देकर तुल्य भिन्न निकाल ली, और ये दोनों ही आ गए हमारे तुल्य अनुपात। तो हम लिखेंगे छह अनुपात चार के तुल्य अनुपात क्या हो जाएंगे, यहाँ तो क्या आ गया बच्चों बारह अनुपात आठ और यहाँ आएगा तीन अनुपात दो। तो तुल्य अनुपात बारह अनुपात आठ तथा तीन अनुपात दो हैं, ये दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी? क्वेश्चन नंबर चार, उदाहरण चार समझ में आ गया सभी के? उतार लो अपनी कॉपी में इसे भी। अब देखो बच्चों आगे उदाहरण नंबर पाँच। उदाहरण नंबर पाँच क्या है कि रिक्त स्थानों को भरिए। हमें भिन्न रूप में अनुपात दिए हुए हैं और रिक्त स्थान बने हुए हैं बीच बीच में, तो इनको हमें भरना है। तो सबसे पहले देखो क्या दिया हुआ है, चौदह बटा इक्कीस।
और बराबर में कुछ एक रिक्त स्थान है और बटे में तीन दिया हुआ है। इन दोनों के बारे में तुलना करते हैं पहले। तो बच्चों नीचे देखो, नीचे क्या है? 21 है। हर में क्या है? 21 और इधर हर में क्या है? तीन। तो 21 से तीन किस प्रकार आ सकता है? 21 संख्या से तीन लाना है तो 21 को तीन में बदलने के लिए हमें सात से भाग देना होगा। बच्चों 21 में अगर सात का भाग देंगे तो क्या आएगा? तीन आता है। तो इसी प्रकार हमें ऊपर भी 14 में अगर सात का भाग देंगे तो हमारे बॉक्स वाली संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो बच्चों हम क्या लिखेंगे कि 14 भाग सात और 21 भाग सात। तो 14 में सात का भाग दिया तो दो और 21 में देंगे तो तीन। तो बच्चों दो बटा तीन भिन्न आ रही है तो हमारे इस बॉक्स का मान क्या हो जाएगा? बॉक्स में आ जाएगा दो। तो बच्चों हम यहाँ लिख सकते हैं दो। ठीक है बच्चों, यहाँ क्या आ जाएगा? दो आ जाएगा। ठीक है, एक एक बॉक्स का मान तो हमें निकाल लिया, तो एक भिन्न आ गई दो बटा तीन। अब इस भिन्न का और इससे आगे वाली भिन्न का हम तुलना करेंगे। तो अब लिखेंगे दो बटा तीन बराबर छह बटा बॉक्स। ठीक है बच्चों, बीच वाली भिन्न हमने दो बटा तीन प्राप्त हो गई। अब आगे क्या लिखा हुआ है? छह बटा बॉक्स। तो ऊपर देखो, यहाँ अंश दो है, यहाँ छह है। अब दो से छह किस प्रकार प्राप्त करेंगे? तो दो को गुणा करेंगे तीन से। दो को तीन से गुणा करते हैं तो छह आता है ना। तो बच्चों देखो, दो गुणा तीन और फिर ऊपर तीन से गुणा कर रहे हैं तो नीचे भी तीन से गुणा करना होगा। तीन गुणा तीन, तो तीन दूना छः और तीन तिया नौ। तो बच्चों हमारी भिन्न आ गई छः बटा नौ। तो इस बॉक्स में क्या आ जाएगा? बॉक्स में हम लिख देंगे दो बटा तीन बराबर छः बटा नौ। और इधर कितना था बच्चों? चौदह बटा इक्कीस। तो देखो एक बॉक्स में तो आ गया दो और दूसरे बॉक्स में आ गया नौ। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी किस प्रकार निकाला हमने? पहले इन दोनों की तुलना करी तो हमें पता चला कि 21 से 3 कैसे आया। 21 में 7 का भाग देंगे तो 3 आता है। तो हमने 21 और 14 दोनों में 7 का भाग लगा दिया तो कितना आ गया? दो बटा तीन। तो हमने बॉक्स में लिख दिया दो। ठीक है बच्चों, अब एक भिन्न दो बटा तीन पता चल गई, इसका और इसका, इन दोनों भिन्नों का हम तुलना करेंगे अब। तो दो बटा तीन बराबर छः बटा बॉक्स। तो दो से छः किस प्रकार आया? तीन से गुणा करने पर। तो हमने दो को भी तीन से गुणा कर दिया और तीन को भी तीन से कर दिया, तो छः बटा नौ आ गया। तो हमारा बॉक्स का मान कितना आ गया? नौ। तो हम टोटल पूरी संख्या को हम इस प्रकार लिख देंगे और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, दिख रहा है सभी को? उतार लो अपनी कॉपी के अंदर। तो उदाहरण नंबर पाँच सबका क्लियर होना चाहिए। अब देखो आगे उदाहरण नंबर छः। उदाहरण छह क्या है? मेरी के घर से स्कूल की दूरी का जॉन के घर से स्कूल की दूरी का अनुपात दो अनुपात एक है। कौन कौन है? मेरी और जॉन। मेरी की स्कूल से दूरी है और जॉन से स्कूल की दूरी है, इन दोनों का अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात एक। अब एक क्वेश्चन क्या है कि स्कूल के अधिक निकट कौन रहता है? तो बच्चों अनुपात देखो पहले तो कि दूरी दो अनुपात एक है तो दो अनुपात एक के मतलब कि जिसका अनुपात दो है उसकी दूरी ज़्यादा है और जिसका अनुपात एक है उसकी दूरी कम है। तो ज़्यादा अनुपात किसका है? पहले देखो मेरी का घर की दूरी दी हुई है, फिर जॉन के घर की। तो मतलब पहला अनुपात मेरी का है और दूसरा जॉन का है। तो हमें पता है कि अगर अनुपात दो अनुपात एक है तो मेरी के घर की स्कूल से दूरी ज़्यादा होगी। तो स्कूल के अधिक निकट कौन रहता है? मतलब जिसकी दूरी कम होगी वो ज़्यादा निकट रहेगा ना। तो हमारा आंसर आ जाएगा जॉन। तो हम लिखेंगे जॉन की स्कूल से दूरी कम है, जॉन के घर की घर की स्कूल से दूरी कम है, अतः वह ज़्यादा निकट है। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी? स्कूल से घर की दूरी कम है जॉन की, तो इसका मतलब है स्कूल के ज़्यादा निकट रहता है। ठीक है बच्चों, ए समझ में आया सभी के? अब देखो बी, निम्न सारणी को पूरा करो जो संभव दूरियां दर्शाती है वहां मेरी और जॉन रह सकते हैं। तो बच्चों देखो, मेरी के स्कूल की दूरी दस है तो जॉन के स्कूल की दूरी कितनी है? पाँच है, यानी एक अनुपात दो। यहाँ पाँच है तो इसका दुगना, यानी एक का दुगना दो था, मतलब दो गुना दूरी का अनुपात है। अगर दूरी पाँच है तो जॉन की दूरी पाँच है तो मेरी की दूरी दस हो जाएगी। तो दुगना समझ में आ रहा है बच्चों, यानी यहाँ दस का आधा है और यहाँ पाँच का दुगना है, तो अनुपात तो दो अनुपात एक को इस प्रकार समझना है। अब देखो जॉन के घर की दूरी अगर चार है तो मेरी के घर की दूरी कितनी हो जाएगी? चार की दो गुनी, क्योंकि अनुपात दो अनुपात एक है ना। तो अगर जॉन के घर की दूरी चार है तो मेरी के घर की दूरी चार का दुगना यानी आठ किलोमीटर हो जाएगी, तो यहाँ आ जाएगा आठ। ऐसे बच्चों देखो, मेरी के घर की चार थी, जॉन की दो है। अब जॉन की दूरी दी हुई है तीन किलोमीटर, तो मेरी के घर की कितनी हो जाएगी? तीन का दुगना यानी कि छः किलोमीटर। अगर एक किलोमीटर है तो मेरी के घर की दुगनी यानी दो किलोमीटर। तो हमारी सारणी पूरी हो गई है। तो बच्चों अनुपात दो अनुपात एक दे रखा है, इसलिए दूरियां एक दूसरे की दुगनी या आधी मानी जाएगी। ठीक है बच्चों, अब देखो सी, यदि मेरी के घर से स्कूल की दूरी का कलाम के घर से स्कूल की दूरी का अनुपात एक अनुपात दो हो तो स्कूल के ज़्यादा निकट कौन है? तो ज़्यादा निकट कौन होगा? जिसकी दूरी कम होगी। तो यहाँ देखो मेरी और कलाम कौन है दो? मेरी और कलाम। तो मेरी की दूरी तो है एक और कलाम की दूरी है दो, यानी एक अनुपात दो है। तो मेरी को अगर एक माने तो कलाम की कितनी है? दो। तो ज़्यादा पास कौन है? मेरी ज़्यादा पास है। तो हम लिखेंगे कि मेरी का घर ज़्यादा पास है।
ठीक है बच्चों, समझ गए सभी किसका घर ज्यादा पास है? मेरी का घर स्कूल के ज्यादा पास है और कलाम का घर दूर है, क्योंकि अनुपात क्या है, एक अनुपात दो है, इसलिए जिसका अनुपात कम है उसकी दूरी कम है और जिसका अनुपात ज्यादा है उसकी दूरी ज्यादा होगी। ठीक है बच्चों, उदाहरण से समझ में आ गया सभी के। अब देखो आगे उदाहरण नंबर सात, कृति और किरण के बीच साठ रुपए को एक अनुपात दो में बांटिए। तो बच्चों अनुपात कितना दिया हुआ है सबसे पहले तो ये बताओ, अनुपात है अपना एक अनुपात दो और कुल रुपए कितने हैं? कुल रुपए हैं साठ रुपए। ठीक है बच्चों, यहां तक समझ में आया सभी के। अब देखो हमें क्या करना है, सबसे पहले अनुपातों का योग। अनुपातों का योग कितना है, एक प्लस दो यानी तीन के बराबर। अब किस किस में बांटना है, कृति और किरण में। तो सबसे पहले कृति का हिस्सा, कृति का भाग, कृति का हिस्सा या भाग कितना हो जाएगा, तो कृति का अनुपात बटा कुल अनुपात। तो कृति का अनुपात कितना है एक और कुल अनुपात है तीन, ये हो गया कृति का भाग। ऐसे ही बच्चों किरण का भाग कितना हो जाएगा, किरण का भाग हो जाएगा दो बटा तीन। ये हिस्सा आ गया दोनों का कि इसको तो एक बटा तीन भाग मिलेगा और किरण को मिलेगा दो बटा तीन भाग। अब हम बताएंगे कुल कितने कितने रुपए मिलेंगे, कि कृति को कितने रुपए मिलेंगे, तो हम लिखेंगे कृति का हिस्सा। कृति का हिस्सा कितना हो जाएगा, कृति का हिस्सा बराबर एक बटा तीन गुणा साठ, यानी साठ में तीन का भाग देना है बच्चों, कितना आएगा बीस रुपए। तो ये तो आ गया कृति का हिस्सा। ऐसे बच्चों किरण का हिस्सा निकालना है तो हम लिखेंगे किरण का हिस्सा, किरण का हिस्सा कितना आ जाएगा दो बटा तीन गुणा साठ, तो दो को साठ से गुणा करेंगे तो एक सौ बीस बटा तीन, एक सौ बीस में तीन का भाग देंगे तो चालीस रुपए। ठीक है बच्चों, तो किरण का हिस्सा कितना आ गया चालीस रुपए। तो हमने साठ रुपए में से कृति और किरण का हिस्सा बता दिया। ठीक है, समझ में आया नहीं आया बच्चों? जब किसी रुपए को हमने एक अनुपात दो या किसी भी अनुपात में बांटना हो तो सबसे पहले अनुपातों का योग करना है, फिर प्रत्येक का हिस्सा लिखना है और उसको कुल राशि से गुणा कर देना है। तो उसका हमें कुल राशि में से हिस्सा पता चल जाएगा कि कितने कितने रुपए बटेंगे। ठीक है बच्चों, तो 12.1 प्रश्नावली के उदाहरण समझ में आए सभी के बच्चों। यहाँ अब हमारी उदाहरण पूरे हो गए हैं। ठीक है बच्चों, सबको उदाहरण समझ में आ गए सभी। हमारे 12.1 के सभी उदाहरण पूरे हो गए हैं। अब बच्चों अगली कक्षा में हम शुरू करेंगे प्रश्नावली 12.1 के प्रश्न। ठीक है बच्चों, थैंक यू.